हेलो सी एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आए हो मस्त है, शानदार हैं और जबरदस्त है। तो बात करने वाला हूं आज आप लोगों से एक ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में जो शायद कुछ बच्चों को परेशान कर रहा है। यस, उनको चूज करना नहीं आ पा रहा कि annuity फ्यूचर वैल्यू कैसे निकालना है, प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालना है। अगर इतना समझ में आ जाता है तो ये समझ में नहीं आता कि वहां पर annuity रेगुलर का कौन सा केस है और इमीडिएट का कौन सा केस है। तो बहुत बेसिक सी चीज समझाने वाला हूं क्योंकि ये क्लियर होना बहुत जरूरी है। इसके अच्छे लेवल के क्वेश्चन तो देखो हम प्रैक्टिस कर लेंगे अपनी और क्लासेस के अंदर में, बट ये कंसेप्ट एक छोटा सा परेशानी जो है बेटा ये बहुत प्रॉब्लमेटिक है काफी बच्चों के लिए। आइए इसको सॉर्ट आउट करते हैं। यस, सो बात करता हूं मैं आप लोगों से आज किसकी भैया आपसे annuity के अंदर में, जहां मैं आपको समझाऊंगा फ्यूचर वैल्यू क्या चीज है, annuity क्या होती है, प्रेजेंट वैल्यू क्या चीज है, फ्यूचर वैल्यू ऑफ annuity क्या होती है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ annuity क्या होती है और प्रेजेंट वैल्यू क्या होती है। ठीक है, तो पहले बात करते हैं फ्यूचर वैल्यू और प्रेजेंट वैल्यू जो वर्ड्स हैं उसके बारे में। किसके बारे में भाई? फ्यूचर वैल्यू और प्रेजेंट वैल्यू जो वर्ड्स हैं। देखो फ्यूचर वैल्यू प्रेजेंट वैल्यू बोलता क्या है, ये वर्ड को समझो ध्यान से। यस, फ्यूचर वैल्यू और प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है। यस, आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताना। Future value present value, example से सोचो हमेशा ना, इनको थोड़ा सा एग्जाम्पल के हिसाब से सोचेंगे। कोई भी सिनेरियो में देखो, कोई भी सिनेरियो में जो पहले ट्रांजैक्शन होगी ना वो प्रेजेंट वैल्यू बनेगी। यस, मतलब पहले हुई है और तो उसको मान के चलते हैं वो आज प्रेजेंट में बात कर रहा होगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि यार मैं आज खड़ा हूं, आज मैं किसी से पैसा लेकर आया, पांच साल पहले मैंने उधारी दी थी तो आज तो सर प्रेजेंट हो गया तो ये प्रेजेंट वैल्यू होनी चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं होता। प्रेजेंट वैल्यू का मतलब है कि कोई एक सिनेरियो शुरू हुआ, जैसे पांच साल पहले किसी आ, फिलाने फिलाने बंदे ने पांच लाख रुपए तुमसे लिए थे, ठीक है, तो सिनेरियो उस दिन से शुरू हुआ, तो उस दिन की प्रेजेंट वैल्यू कितनी थी, पांच लाख रुपए। ठीक है, तो प्रेजेंट वैल्यू क्या है, एक सिनेरियो के सबसे पहले वाले दिन के जो पैसे होते हैं ना, या फिर बोलो स्टार्टिंग ऑफ द डे के, स्टार्टिंग ऑफ द क्या बोलते हैं हमारे जो ये साइकिल होएगी, इन्वेस्टमेंट साइकिल बोल दो या फिर बोरोइंग साइकिल बोल दो, वो होएगी ना, उस केस के अंदर सबसे पहली ट्रांजैक्शन जो होएगी ना वो प्रेजेंट वैल्यू बनती है। ठीक है, बात समझ में आई? तो प्रेजेंट वैल्यू का अगर मैं एग्जांपल दूं तो सबसे पहले जहां आपको प्रिंसिपल दिख रहा हो ना, प्रिंसिपल अमाउंट, स्टार्टिंग अमाउंट, ठीक है, तो वो अमाउंट हमारा ये बनता है, प्रिंसिपल अमाउंट वर्ड दिखे आपको, यस, स्टार्टिंग अमाउंट वर्ड दिखे आपको, यस, वहां पे हमारा यस ये पर्टिकुलर प्रेजेंट वैल्यू की बात करता है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे ये क्वेश्चन annuity के अंदर में हम दिखाऊंगा मैं आपको, ठीक है, annuity में दिखाऊंगा। जब लोन वाला केस आएगा ना, तो लोन जितने का लिया जाता है, जितने का लोन लिया जाता है वो क्या होती है, हमारी प्रेजेंट वैल्यू बन जाती है। उसमें हम प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला यूज करेंगे। ओके, यस, ठीक है, ये बात क्लियर हुई भाई? नहीं, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ऐसे और क्या क्या सिनेरियोज हो सकते हैं मुझे आप कमेंट में बताइएगा, ठीक है। जब आप प्रेजेंट वैल्यू उस अमाउंट को कंसिडर करो, इन शॉर्ट मैंने आपको बोल दिया प्रेजेंट वैल्यू वो अमाउंट है एक सिनेरियो के अंदर में जो सबसे पहली हमारी जो है अमाउंट का इन्वॉल्वमेंट हुआ होगा, ठीक है, एक बड़े अमाउंट का, एक फिक्स अमाउंट का इन्वॉल्वमेंट हुआ होगा। फ्यूचर वैल्यू की बात करते हैं, कह रहे हैं ये वो अमाउंट है जो आपको एंड ऑफ द पीरियड, मतलब जब सारी पेमेंट खत्म होने वाली है, आखिरी में आपने बोला फाइनल पेमेंट जो बनने वाली है अब हमारी फ्यूचर वैल्यू बनने वाली है। यस, मतलब जैसे आपने एसआईपी लगाना शुरू किया तो एसआईपी के अंदर में रिटर्न जो मिलता है वो हमारा क्या होता है, फ्यूचर वैल्यू। तो जनरली हम बोलते हैं वर्ड इसके लिए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। यस, ये हमारा फ्यूचर वैल्यू को टारगेट कर रहा है। ओके, यस, या फिर यहां पर बोलते हैं मैच्योरिटी अमाउंट, ठीक है, ऐसा वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है, या फिर एंड, एंड ऑफ द, ठीक है, बोलूंगा कर गए word, end of the cycle, end of the you know particular एक टाइम पीरियड है ना, पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन, उस केस में हम इसको यूज करते हैं, ठीक है, समझ में आया। एसआईपी इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। तो फ्यूचर वैल्यू प्रेजेंट वैल्यू कब यूज होता है, इसको थोड़ा क्वेश्चन से भी समझाऊंगा, ठीक है। एक सिंपल सा क्वेश्चन लेते हैं पहले, यस, annuity पे जाने से पहले सिंपल सा एक क्वेश्चन लेता हूं, ठीक है। मैंने दो लाख रुपए, मैंने दो लाख रुपए जो है ऋषभ सर को दिए और ऋषभ सर ने मुझे बोला कि ये दो लाख रुपए को जो है R R R sir, rich Rishabh Rohra sir को दिए, और ऋषभ सर ने मुझे बोला, मैंने दिए, सोच रहा हूँ मैं कितना अमीर हो गया, ऋषभ सर मुझे देते हैं पैसे आज तक, मैंने उनको दिए, ठीक है, मैं कितना अमीर हो गया। तो मैंने ऋषभ सर को दो लाख रुपए दिए, ऋषभ सर ने इन्वेस्टमेंट के लिए लिए होंगे, ऑब्वियस सी बात है यार, उनके पास में पैसे की कमी थोड़ा ना है, ठीक है। और उन्होंने मुझे बोला कि मैं ये पैसे, मैं ये पैसे, मतलब ऋषभ सर ने बोला कि वो ये पैसे फाइव ईयर में मुझे रिटर्न कर देंगे, yes, at the rate of ten percent per annum, ठीक है, ये उन्होंने मुझे बोला। अब मुझे यहां बताओ ये पर्टिकुलर अमाउंट मेरा क्या बन जाएगा, इसको मैं क्या बोलूंगा, प्रेजेंट वैल्यू या फ्यूचर वैल्यू, जो मुझे ऋषभ सर रिटर्न करेंगे। पांच साल बाद लाख, पांच साल बाद जो ये दो लाख रुपए है, दस परसेंट इंटरेस्ट मिलाकर पर ईयर के हिसाब से मेरे को जो मिलेगा उसको मैं क्या बोलूंगा, प्रेजेंट वैल्यू या फ्यूचर वैल्यू। यहां पे जो अमाउंट आएगा वो बनेगा मेरा फ्यूचर वैल्यू, याद रखना ये बात, ठीक है। फ्यूचर वैल्यू का इसलिए हम फॉर्मूला कई बार लिख देते हैं same as like accumulated amount. हम जब फ्यूचर वैल्यू और प्रेजेंट वैल्यू को वर्ड को यूज करते हैं तो हम बात करते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट में जनरली, ठीक है। तो मैं मान के चल रहा हूँ कंपाउंड इंटरेस्ट वाला ही केस है, यस, ठीक है, क्लियर है। सो यहां पर देखो एंड ऑफ द टेन्योर, जब हमारे पांच साल खत्म हो जाएंगे उसके टाइम पर हमको पेमेंट मिल रही है, तो ये हमारा आखिरी में जो पेमेंट मिल रही है वो है हमारी फ्यूचर वैल्यू।
जो पैसा ऋषभ सर को मैंने दिया वो मेरा स्टार्टिंग में है पैसा, उसको हम बोल रहे हैं यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू। बात समझ में आ रही है? उसको हम बोल रहे हैं प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है। अच्छा, फ्यूचर वैल्यू का अगर मैं फॉर्मूला बताऊं आपको, जो आपका एक्यूमुलेटेड अमाउंट का फॉर्मूला बनता था ना, वो सेम बन जाएगा। फ्यूचर वैल्यू यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू को मैं पीवी लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये क्या बन गया मेरा एक्चुअल में प्रिंसिपल। तो amount was equal to principal into one plus I की पावर एन, सेम यहाँ पे present value into one plus I की पावर एन हो जाएगा। अब क्योंकि हमारी कंपाउंडिंग एनुअली हो रही है, क्योंकि हमारी कंपाउंडिंग एनुअली हो रखी है, जब कुछ नहीं दे रहा होता तो हम यही मानते हैं कंपाउंडिंग एनुअली है, उसके लिए कन्वर्जन पीरियड वन होता है, यस। और हमारा आई क्या हो जाएगा, हमारा आई क्या हो जाएगा बेटा, I will be equal to, I will be equal to rate of interest by में hundred into conversion period, yes yes. I का फॉर्मूला क्या पढ़ा था अपन ने, rate of interest by hundred into C. तो आई कितना निकल कर आया मेरा, यहां से ये गया, दिस इज पॉइंट वन, सही है, ठीक है, ओके। नाउ हमारा आई पता चल गया, एन कितना हो जाएगा, टी इंटू सी, टाइम जितना दे रखा है into conversion period, that is five into one which is equal to five again, ठीक है। पुट कर दें तो यहां से फ्यूचर वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी, प्रेजेंट वैल्यू दो लाख इंटू में one plus point one, yes point one की पावर पाँच। तो दो लाख को मल्टीप्लाई कराना है बेसिकली मुझे किससे, वन पॉइंट वन की पावर फाइव से। कितना हुआ चेक करना, one point one, one point one की power five, one point one into equal to equal to equal to equal to, this is coming one point six one zero five one के आसपास, है ना। वन पॉइंट वन की पावर फाइव इंटू में दो लाख, दो के बाद में पाँच जीरो, तो ये अमाउंट आ रहा है। यस, कैलकुलेटर ट्रिक तो अपन ने अलग से सीखी है, जिसको कैलकुलेटर ट्रिक में दिक्कत है बेटा, कैलकुलेटर ट्रिक की वीडियो बनाई है टेन इंपॉर्टेंट कैलकुलेटर ट्रिक के नाम से, वो जाके देख लो। तो इस हिसाब से हम फ्यूचर वैल्यू और प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है ना भाई। सो ये अमाउंट कितना आएगा, लगभग तीन लाख तीन लाख बाईस हजार एक सौ दो रुपये, ठीक है भाई, यस। अब बात करते हैं annuity की। annuity इंस्टॉलमेंट सेम बात हो गई है ना, चाहे आप उसको इन्वेस्टमेंट के लिए इंस्टॉलमेंट कर रहे हो या आपने कहीं से लोन उठाया उसके लिए इंस्टॉलमेंट भर रहे हो, दोनों ही annuity कहलाता है। सो जनरली क्या होता है, एक बिग अमाउंट लेने की वजह से या बिग अमाउंट प्राप्त करने की वजह से, लेना चाहते हो तो मतलब वो लोन लिया है, उसको बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू में लिया है। जब आप प्राप्त करना चाहते हो तो मतलब वो अपने फ्यूचर वैल्यू में किया है। उस केस के अंदर में हम क्या करते हैं, छोटे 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 फिक्स अमाउंट में हम उसको पे करते रहते हैं, ठीक है। उस फिक्स अमाउंट को हम क्या करेंगे, याद रखना, उस फिक्स अमाउंट को हम annuity बोलते हैं। ये fix amount fix interval of time में दिया जा रहा है, याद रखना। ये अमाउंट फिक्स होता है। मान लो अगर मैंने ये एन टाइम्स पे किया है और ये मान लो एक एक पीरियड के बाद में पे किया तो ये एक पीरियड सेम होगा, मतलब पीरियड जो है वो भी सेम होगा, अमाउंट भी सेम होगा। तो अगर annuity बनाना है तो याद रखना यहाँ पर अपन बोलेंगे मान लो कि, मान लो लेट सपोज कि एवरी मंथ की स्टार्टिंग में, जैसे मैंने डेट पकड़ रखी है एक जैन, तो हर महीने के स्टार्टिंग में एक जैन, एक फैब, ठीक है, यस, एक मार्च, एक अप्रैल, ऐसे फिक्स पकड़ रखा है मैंने, यस। सो ये हर महीने के स्टार्टिंग में मेरा सेम अमाउंट कटेगा तभी वो annuity कहलाएगा, सेम अमाउंट कटेगा तभी मेरा वो annuity कहलाएगा। मान लो यहाँ पे तीन तीन हज़ार रुपये कटता है तो वो सेम अमाउंट कटना चाहिए तभी वो मेरा annuity कहलाएगा। बात समझ में आई है? बात समझ में आई है? ठीक है, तो annuity ये तभी कहलाता है। अब लोगों को ये सुन के लगता है यार यही तो स्कीम थी जो हमारे अक्षय कुमार के पास में थी, जिसमें उसने बोला था 25 दिन में पैसा डबल, यही है वो स्कीम, पैसा देते रहो लोगों से, है ना, और इंटरेस्ट मिलता रहेगा, मिलता रहेगा। annuity के अंदर में एक्चुअली क्या मिलता है? इंटरेस्ट मिलता है, यस, तो मिलता रहेगा, यस, और हम किसी दिन अमीर हो जाएंगे। इतना फर्क नहीं पड़ता, हाँ मिलता है बट इंटरेस्ट, और एक्चुअली में होते हैं स्टॉक मार्केट में तो यही स्कीम चलती है थोड़ा थोड़ा, यस, म्यूचुअल फंड्स में, बट 25 दिन नहीं, 25 दिन तो नहीं बोलेंगे, ढाई साल, चार साल, पाँच साल, ऐसे टाइम में पैसा डबल हो जाता है। हाँ ठीक है। अब annuity को अगेन दो कैटेगरीज में हमने तोड़ दिया, एक को बोला हमने annuity रेगुलर और दूसरे को बोला हमने annuity इमीडिएट। annuity रेगुलर और annuity इमीडिएट। annuity रेगुलर क्या बोलता है? ये बोलता है अगर आप जो इंस्टॉलमेंट भर रहे हो, अगर आप जो इंस्टॉलमेंट भर रहे हो वो end of, end of every period भर रहे हो, यस, तो ये मेरा होता है annuity रेगुलर केस, याद रखना इस बात को, ठीक है। यहां पर आपका जब से आपका पीरियड स्टार्ट हो रहा है आप स्टार्टिंग में ही पेमेंट भर रहे हो, स्टार्टिंग ऑफ पीरियड में। फॉर एग्जाम्पल आपने लोन लिया, आपने लोन लिया, ठीक है, दोनों सिनेरियोस को बना रहा हूं मैं। आपने लोन लिया बैंक से, मान लो एक लाख रुपए का, ठीक है। अब एक लाख रुपए पे बैंक ने बोला आपको हर महीने पांच हजार रुपए देना है, ठीक है, हर महीने पांच हजार रुपए देना है। इस केस में क्या होगा, जिस दिन बैंक बोलेगा मान लो हर महीने देना, तो हर महीने के आखिरी में देना पड़ेगा अपने को, हर महीने के आखिरी में पांच हजार दे रहे हैं, तो मतलब end of every month. Start यहां से किया, स्टार्ट यहां से किया, उसके लगभग एक महीने बाद से हमने अपना पेमेंट शुरू किया, है ना। मतलब एक पेमेंट के साइकिल जो होगा ना उसके आखिरी दिन को हम पेमेंट कर रहे हैं, यस, एक पेमेंट का साइकिल जिस दिन कंप्लीट होगा ना उसके आखिरी दिन पे हम यो जो है पेमेंट कर रहे होते हैं।
स्टार्टिंग ऑफ पीरियड का मतलब क्या हुआ कि आज अगर मान लो मैंने बैंक ने बोला ना कि भैया एक लाख रुपए मैं आपको देता हूं, तो बैंक बोलेगा भैया ठीक है आज ही पांच हजार रुपये देके जा, फिर एक महीने बाद देके जाइयो, फिर एक महीने बाद देके जाइयो, फिर एक महीने बाद। तो डिफरेंस क्या है यहां पर, यहां पेमेंट स्टार्टिंग में चल रही है ऑफ द पीरियड, यहां एंड में चलती है, ठीक है। मतलब डिफरेंस क्या आया, ये ब्लैंक है यहां पर, ठीक है, यहां पर क्या है भाई हमारा स्टार्टिंग में ब्लैंक नहीं है, वहीं पे शुरू हो गया। आपने बोला कि यार बैंक भैया लोन देना, तो यहां पर वो क्या बोल रहा है, ठीक है भैया पहला इंस्टॉलमेंट एक महीने बाद दीजिएगा, यस मतलब आज से एक महीने बाद दीजिएगा। यहाँ क्या बोल रहा है बैंक भैया लोन देना, बोला ठीक है पाँच हजार रुपये अभी देके जा, यस। तो ऐसा केस हो गया, समझ में आई कहानी, ओके ठीक है। फ्यूचर वैल्यू ऑफ annuity, क्या बात कर रहे हैं अब हम, फ्यूचर वैल्यू ऑफ annuity के बारे में, ठीक है, करें शुरू। फ्यूचर वैल्यू क्या होता है, उस पर कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, उसको समझने की कोशिश करना, ठीक है। Future value of annuity, future value मैंने क्या बताया, जो आखिरी में पेमेंट आती है। सो, अगर यहाँ annuity ए है, यहाँ annuity ए है, यहाँ पहले मैं जनरली देखो शुरुआत में जब भी बात करते हैं हम annuity रेगुलर पे बात करते हैं, यस, हम किस पे बात करेंगे, annuity रेगुलर पे। तो annuity रेगुलर के केस में क्या होगा मेरा, पहली इंस्टॉलमेंट यहाँ, दूसरी यहाँ, तीसरी यहाँ, चौथी उससे आगे, ठीक है, यस, पांचवी यहाँ, मान लो ऐसे करके मैंने एन टाइम्स तक पेमेंट किया है। तो ध्यान से सुनना, जब हम future value of annuity regular में आखिरी पेमेंट जिस दिन करेंगे, yes, future value of annuity में जिस दिन आखिरी पेमेंट करी जाती है उस दिन सेम डे, सेम डे हमारी फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, उस दिन सेम डे हमारी फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, यस। सो इस केस में हमारा क्या होगा, ध्यान से सुनना, ठीक है, मैंने क्या बोला, यस, पेमेंट स्टार्ट कब हो रही है, payment starts from end of first period, okay, end कब हो रही है, एंड कब हो रही है, ठीक है, फ्यूचर वैल्यू जिस दिन कैलकुलेट कर रहे हैं, तो future value is calculated on the last day, ठीक है, future value, future value is calculated, ठीक है, ऑन द लास्ट पेमेंट, या फिर बोलूंगा last annuity payment day, annuity paid, ठीक है, ठीक है भाई, तो ये हम इसके लिए बोलते हैं, ये annuity रेगुलर का केस है।
सही है, समझ में आई बात भी, क्लियर है, आई होप समझ में आ गई है। इसके लिए जब हमने सॉल्व किया, उसका फॉर्मूला मैंने क्लास में डिराइव करा हुआ है, बट यहाँ लिख देता हूँ। इसका जब हमने सॉल्व किया, यस, जो बैच में इन्वॉल्व नहीं है, बैच में एनरोल्ड नहीं है, वो हमारा चाणक्य में डिटेल में फॉर्मूला समझ सकता है, चाणक्य में भी फॉर्मूला समझाया हुआ है, बट यहाँ पे मुझे इसको रिवाइज कराना था सिंपल, ठीक है। तो फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला यहाँ क्या हो जाएगा, ए इंटू में वन प्लस आई की power n minus one divided by में आई, ठीक है। ये फॉर्मूला अपन ने डिटेल में एक्सप्लेन किया कैसे बना है, ठीक है। I again stands for, I again stands for, ठीक है, I again stands for rate of interest in decimal, ठीक है, I is rate of interest in decimal, ठीक है। A stands for annuity amount, जो आपका इंस्टॉलमेंट का अमाउंट बनता है, ठीक है। आई बता दिया, एन बता देते हैं, और एन है नंबर ऑफ पीरियड्स, ठीक है, महीने का है तो मतलब साल में बारह हो गए, वैसे करके हो जाएगा, ठीक है, यस, तो टोटल नंबर ऑफ पीरियड्स हो जाएगा, ओके, सही है, ठीक है ना, क्लियर है। तो फॉर्मूला वापस इसने बता दिया है, इसको देख लेते हैं, ठीक है। सो बता दिया फॉर्मूला अपने, डन है ये, यस, इसको रिपीट करने की बार बार जरूरत नहीं है अपने को, इसको हटाओ, यस, क्वेश्चन देखते हैं इस पर, तभी मजा आएगा। Let's see the question on this particular pattern, ठीक है। Future value of annuity of rupees ten thousand made annually for five years at interest rate of twelve percent compoundedly annually, ठीक है। तो हमारे को यहाँ पर क्या क्या दे रखा है और कैसे सॉल्व करते हैं, प्रोसेस समझते हैं। सबसे पहले देखो फ्यूचर वैल्यू निकालनी है, annuity गिवन है कितनी, दस हजार रुपये की annuity गिवन है बेटा दस हजार रुपये। इसके ऊपर में मुझे, इसके ऊपर में मुझे फ्यूचर वैल्यू निकालनी है। कितने साल तक जा रही है ये, कितने साल तक जा रही है मेरी टाइम पीरियड, फाइव ईयर तक। और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दे गया भैया, बारह परसेंट कंपाउंडेड एनुअली, ठीक है, पर एनम, ओके, सही है। नाउ अब फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला के लिए मेरे को क्या चाहिए, देखो फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला अपन ने क्या डिस्कस किया, फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला डिस्कस किया सर, ये है हमारा annuity into one plus I की power n minus one by I, ठीक है। अब यहाँ आई नहीं पता, एन नहीं पता, तो आई कैसे निकालते हैं, आई होता है हमारा R by hundred into C. अब सी क्या होगा, जब कह रहे हैं जब तक कंपाउंडेड हो रहा है एनुअली, एनुअली के लिए हमारा कन्वर्जन पीरियड, यस अपन ने पढ़ा हुआ है, ये वन होता है, यस है ना, एनुअली के लिए वन होता है, सेमी एनुअली के लिए टू होता है, क्वार्टरली के लिए चार होता है, मंथली के लिए बारह होता है, ये लिखवाया हुआ है, ठीक है, यस। डिटेल में ये सब समझ रहे हैं तो भैया चले जाइएगा आप चाणक्य के डिटेल वाले लेक्चर पे, अगर या बैच लिया तो बैच में संपूर्ण में, ठीक है। आर की वैल्यू बारह परसेंट बाय में हंड्रेड इंटू सी की वैल्यू वन, ठीक है ना, तो कितना हो गया भैया पॉइंट वन टू, Point one two. Although Brahmastra के अंदर में मैं ये कराऊंगा अभी, मैं बता देता हूँ, चलो आपको डिटेल जानना जिनको ये है कि लग रहा है कि यार नहीं सर आपको तो अभी बताना चाहिए था, so we are bringing this particular whole chapter revisional series after this particular class, ठीक है। यस, पूरे पूरे चैप्टर की रिवीजन इसके बाद से कराने वाले हैं, सही है, ठीक है, खुश हो, कराएंगे इसके बाद से, ठीक है। एक बार ये आखिरी क्लास है क्योंकि बच्चों ने बहुत रिक्वेस्ट करी थी लॉगरिथम annuity, लॉगरिथम annuity का रिवीजन करा दो, तो इसलिए ये दो वीडियोस अलग से सेपरेटली डाल दी है, ठीक है। यस, चलो आई डिसाइड हो गया, अब एन और चाहिए, तो एन क्या होता है, टी इंटू सी, टी कितना है पाँच, सी कितना है वन, तो ये हो गया पाँच, पुट कर दें। annuity दस हज़ार into one, one plus I point one two की पावर एन पाँच minus one divided by point one two, तो दस हज़ार इंटू वन पॉइंट वन टू का पावर फाइव माइनस वन बाय में पॉइंट वन टू, कितना हुआ ए की वैल्यू वन पॉइंट वन टू की पावर फाइव, वन पॉइंट वन टू की power five, one point one two into equal to equal to equal to equal to, तो कितना होगा वन पॉइंट सेवन सिक्स के आसपास, है ना। देखो, है ना, क्या करेंगे one point one two into equal to जब तक जब तक पावर पाँच से बड़ा एक नंबर स्टेप्स में ना आ जाए, ठीक है। माइनस किया वन, डिवाइड कराया पॉइंट वन टू से, मल्टीप्लाई कराया किससे, टेन थाउजेंड से, तो आ रहा है हमारा, हमारा आ रहा है फ्यूचर वैल्यू कितना भैया, फ्यूचर वैल्यू कितना आ रहा है मेरा, this is coming sixty three thousand five hundred twenty eight point almost four seven, मतलब कि फाइव फोर फाइव रुपीज़ है, फोर सेवन मतलब कि पॉइंट फाइव रुपीज़, ओके, इतना आ रहा है, ठीक है। एक क्वेश्चन और देखते हैं, चलिए। Yes, rupees five hundred is invested at the end of each month in an account paying interest twelve percent per year compounded monthly, ठीक है। कंपाउंडिंग इस बार कैसे करा दी है, मंथली, ध्यान देना, ठीक है। मंथली कंपाउंडिंग में हम सी की वैल्यू बारह लेते हैं। कितना अमाउंट डाला जा रहा है मंथली हमारा, पाँच सौ रुपये, ठीक है। यस, यहां पर अब एंड ऑफ वर्ड ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब ना दिया हो ना स्टार्टिंग ऑफ एंड ऑफ, या तुमको कहीं से हिंट ना लग रहा हो ना कि ये annuity रेगुलर का इमीडिएट का है, तो मान के चलना annuity रेगुलर का है। जब एंड ऑफ जैसा कोई वर्ड दिख जाए तो ये तो ऑब्वियसली annuity रेगुलर का ही क्वेश्चन होगा। इमीडिएट का कैसे वो आप अगले क्वेश्चन से बताऊंगा, ठीक है ना। यस, ये annuity रेगुलर का ही क्वेश्चन होगा, ओके। सो ये सी की वैल्यू बारह है, यहाँ पर ए की वैल्यू पाँच सौ आ गई है, ओके। आर की वैल्यू बारह परसेंट पर ईयर है, सही है, डन है भाई, okay. What is the future value of the annuity after ninth payment, मतलब कितने नंबर ऑफ पीरियड्स में हमने पेमेंट किया है, नो पीरियड, सीधा सीधा बोल दिया इसने, है ना। नाइन्थ पेमेंट का मतलब क्या है कि इसने नो ही बार पेमेंट किया है, तो नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट्स बोल दो या number of times of period बोल दो, वो बात सेम होती है। वो कितना आ गया, एन की वैल्यू आ गई है नाइन, ठीक है। अब फॉर्मूला के अंदर में एन मिल रखा है, आर दे रखा है, आई निकाल लेंगे, आई क्या हो जाएगा बारह by hundred into C, that is बारह again, which is will be which will be point zero one, ठीक है। अब फ्यूचर वैल्यू क्या होगी, सॉल्व कर लो। Future value will be equal to annuity पाँच सौ into one plus point zero one की power N nine minus one divide by point zero one. Solve करो, सॉल्व करो, कैसे करोगे, one point zero one is one point one, one point one into equal to press किया जब तक नौ से एक बड़ा पावर दस ना आ जाए, तो कितना आ रहा है two point three five seven nine four seven, minus किया वन, डिवाइड करा दिया पॉइंट जीरो वन से, ठीक है, डिवाइड करा दिया पॉइंट जीरो वन से, ओके, वन पॉइंट वन कर दिया था मैंने गलती से, तो यहाँ पे वन पॉइंट जीरो वन होगा। देखो ऐसी सिली सिली मिस्टेक से भी नंबर कट जाते हैं। मैंने वन पॉइंट वन ले लिया, मेरा एक सौ पैंतीस आ गया, मैं कहा ये कैसे हो सकता है, मैं कहा इतना डिफरेंस तो नहीं आना चाहिए। यस, तो मुझे लिखा कि मैंने वन पॉइंट वन ले लिया जबकि वन पॉइंट जीरो वन बनता है ये। दोबारा से one point zero one into equal to किया जब तक नौ से एक बड़ा पावर दस ना आ जाए, ठीक है। यस, पावर दस आ रहा है, नंबर आ रहा है one point zero nine three six eight, minus किया वन, डिवाइड कराया पॉइंट जीरो वन से, मल्टीप्लाई अब इसको करा देंगे पाँच सौ से। यस, सिखाया हमने कैसे किया, इसकी पावर निकाली, उसमें से वन माइनस डिवाइड बाय दिस, जैसे कैलकुलेटर के बिना आप करते हैं ना वैसे ही करा, आखिरी में पाँच सौ से मल्टीप्लाई, तो ये आ गया rupees four six eight four point two six three six, तो अप्रॉक्सीमेटली इतना ही हो गया, ठीक है। ये कैलकुलेशन खुद से भी कर सकते हो। चलो, annuity इमीडिएट का केस में क्या होता है, चलिए इसको समझते हैं। annuity इमीडिएट मतलब कि आपकी annuity ड्यू, annuity इमीडिएट बात सेम है, ठीक है। सो इस केस में क्या होता है, हमारा स्टार्टिंग ऑफ द पीरियड से ही annuity पे होना शुरू होता है। आपने जिस दिन सोच लिया कि पेमेंट करना है उसमें ही पेमेंट शुरू हो जाएगा। अब इसमें मजे की बात क्या है, कह रहे मान लो अगर एन टाइम्स तक पेमेंट जा रहा है ना, हर पीरियड के स्टार्टिंग में जा रहा है, मतलब इसका स्टार्ट जिस दिन स्टार्ट हुआ, जिस दिन पीरियड स्टार्ट हुआ उस दिन पेमेंट, जिस दिन एंड होगा सेकंड पीरियड स्टार्ट हो गया सेकंड पेमेंट आ गई, थर्ड पीरियड स्टार्ट हो गया third payment, fourth period start हो गया फोर्थ पेमेंट। ऐसे मान लो अगर एन पीरियड है तो एन पीरियड के स्टार्टिंग में ही हमारी पहली एनएथ पेमेंट मिल जाएगी। एनएथ पेमेंट जो है वो एनएथ पीरियड के स्टार्टिंग में ही मिल जाएगी, ठीक है ना। एनएथ पेमेंट जो है एनएथ पीरियड के स्टार्टिंग में ही मिल जाएगी। तो एनएथ पीरियड जब एंड होगा बेटा, ध्यान सुनना, एनएथ पीरियड जब एंड होगा आपका, उस दिन फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट होती है। यस, तो annuity इमीडिएट के केस में लिख लो, इसलिए यहां पर annuity जो है हमारी, यस, यहां पर इमीडिएट के केस में एक तो आपको वर्ड दिखेगा कि हमारी पेमेंट कब जा रही है, starting of every period. Yes, ऐसा वर्ड अगर ना दिखे या दिखने के बाद में भी सेकंड प्रायोरिटी हमारे को चेक करनी है कि हमारी जो पेमेंट है, यस, फ्यूचर वैल्यू वो आफ्टर वन पीरियड, देखो स्टार्टिंग के बाद में एक पूरा पीरियड एनवा पीरियड जो है बीता है, उसके बाद में कैलकुलेट हुई है, तो आफ्टर लास्ट पीरियड, ठीक है, आफ्टर या फिर बोलो after one period of last annuity paid, ठीक है, यस, ये बेटर है, ऑफ लास्ट लास्ट annuity पेड। समझ में आई बात कि भैया जिस दिन आखिरी पेमेंट करोगे उस दिन हमारी, उस दिन हमारी, ठीक है, जिस दिन आप आखिरी पेमेंट करोगे उस दिन हमारी, यस, उससे एक पीरियड बाद में हमारी क्या कैलकुलेट करी जाएगी, फ्यूचर वैल्यू। जिस दिन आखिरी पेमेंट करोगे उसके एक पीरियड बाद में हमारी फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करी जाती है। अगेन इस केस में हमने जब फ्यूचर वैल्यू का फॉर्मूला सिंप्लीफाई करने की कोशिश करी तो वो निकल कर आया annuity into one plus I की power n minus one divided by में आई। ये तो एग्जैक्टली सेम टू सेम आया जो हमारा किस केस में था, रेगुलर में। अब साथ में याद रखना इसको मल्टीप्लाई करा देते हैं वन प्लस आई से, मतलब हम एन इंस्टॉलमेंट वाला जो फॉर्मूला बनता है उसी के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं। साथ में क्योंकि एक और बार, एक और बार हमारा पीरियड लग रहा है ना, आखिरी पेमेंट के एक और बार हमारा पीरियड लग रहा है, तो उसकी वजह से इसकी वजह से मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है ना, उसकी वजह से यहाँ पर ये मल्टीप्लाई हो जाता है। बात समझ में आई? बढ़िया चीज है ये, ठीक है। एक क्वेश्चन देखते हैं इसके ऊपर में, फिर मैं आपको प्रेजेंट वैल्यू का केस भी समझाता हूं। Rahul invest rupees five thousand every year starting from today for next eight years, ठीक है। आज से राहुल ने, मतलब मैंने इन्वेस्ट करना शुरू किया पांच हजार रुपये for every year for starting from today, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम टुडे मतलब आज से स्टार्ट किया। जब भी ये केस लिखा हो तो हमारा केस कौन सा हो जाएगा, स्टार्टिंग फ्रॉम टुडे, तो annuity इमीडिएट का, ठीक है। बट याद रखना इसके साथ हमें यह भी चेक करना है फ्यूचर वैल्यू क्या हमारा आखिरी पेमेंट के एक पीरियड बाद ही कैलकुलेट हो रही है नहीं हो रही है, दोनों चीजों को ध्यान रखना है। उसमें भी यही है, अगर आपकी आखिरी पेमेंट है, जिस दिन आखिरी पेमेंट है उसी दिन फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट नहीं हो रही तो हो सकता है वो annuity रेगुलर का केस ना बन रहा हो, उसमें मिक्सचर हो कुछ, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है इस बात का, ठीक है, क्लियर है। सो राहुल इन्वेस्ट क्या कर रहा है, पांच हजार Every year starting from today for next eight year, ठीक है, कितने साल तक? अगले आठ साल तक, ठीक है। Suppose interest rate is ten percent compounded annually, ठीक है, इंटरेस्ट रेट मतलब कि हमारा R ten percent per annum compounded annually है। Calculate future value of the annuity, ठीक है, फ्यूचर वैल्यू यहाँ पर फॉर्मूला क्या लग जाएगा, A into one plus I की power N, one plus I की power N minus one by में आई, और आखिरी में इसको मैं वन प्लस आई से मल्टीप्लाई भी करा दूंगा, ठीक है, यस। सो सबसे पहले आई कितना हो गया मेरा, अच्छा कंपाउंडेड एनुअली है तो सी मेरा वन है, यस, इसके लिए सी वन है, तो आई कितना हो गया R by hundred into C, तो this is point one. N कितना हो जाएगा, time period into C, that is हमारा एट। तो annuity की अमाउंट, ये annuity का अमाउंट है पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार इंटू वन प्लस आई की वैल्यू पॉइंट वन की पावर एन, एन की वैल्यू आठ माइनस का वन बाई में point one into one plus point one, ठीक है, तो पाँच हज़ार इंटू में वन पॉइंट वन की पावर आठ minus one by point one into one point one. Calculate करो। सबसे पहले वन पॉइंट वन की पावर एट निकालेंगे, जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है उसको sort out. One point one into equal to press किया जब तक आठ से एक स्टेप ऊपर नाइन नहीं आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद में माइनस किया वन, डिवाइड करा दिया पॉइंट वन से, मल्टीप्लाई करा दिया पाँच हज़ार से। अभी आंसर नहीं आया, आखिरी में वन पॉइंट वन जो बचा है annuity इमीडिएट की वजह से वो भी मल्टीप्लाई कराना होगा, तो आंसर आ रहा है मेरा अब rupees six two eight nine seven point three eight, which is the annuity immediate amount, ठीक है, फ्यूचर वैल्यू के लिए। अब हम बात करने वाले हैं प्रेजेंट वैल्यू के बारे में, ठीक है। Present value of annuity regular का केस पहले देखेंगे, ठीक है। अगेन annuity रेगुलर का मतलब क्या है कि हमारी एंड ऑफ फर्स्ट पीरियड से पेमेंट स्टार्ट होगी, हमारी एंड ऑफ फर्स्ट पीरियड के से पेमेंट स्टार्ट होगी। A A A A, yes, payment कहाँ से स्टार्ट हो रही है? यहाँ से स्टार्ट हो रही है, ठीक है जी, डन है, सही है। पेमेंट कहाँ से स्टार्ट हो रही है? यहाँ से स्टार्ट हो रही है। अब प्रेजेंट वैल्यू ध्यान से सुनना, आप पैसा जो उठाते हो उसको निकालना है, तो जिस दिन पैसा उठाया उसके एक पीरियड बाद में आपने पहली पेमेंट, दूसरे पीरियड बाद में दूसरी पेमेंट, तीसरे पीरियड बाद में, ऐसे करके अगर एन इंस्टॉलमेंट गई है तो एन पेमेंट बाद में, ठीक है।
ऐसे रहेगा। जिस दिन उठाते हो उसके बाद में शुरू होती है प्रेजेंट वैल्यू। इस केस में हमारा प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला बन जाता है क्या चीज, ध्यान से देखना, A into one plus I की power n minus one by में आई, साथ में जो ये वाला पार्ट है, देखो ये यहां तक तो पूरा हमारा क्या था, annuity फ्यूचर वैल्यू का निकालने का तरीका था, है ना, सेम टू सेम। साथ में यहां पर वन प्लस आई की पावर एन से भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, बस। ठीक है, एक क्वेश्चन दिखाऊंगा इस पे आपको और क्लैरिटी बनकर आएगी। ओके, समझ में आया? मतलब क्या है कि जिस दिन आपने प्रेजेंट लोन उठाया उसके एक पीरियड के बाद से, एक पीरियड के बाद से एंड ऑफ वर्ड दिखेगा या फिर नहीं दिखेगा कुछ भी, स्टार्टिंग एंडिंग, तो उस केस में हमारा annuity रेगुलर प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला लगता है। जैसे इस क्वेश्चन में साफ साफ बोल रहा है present value of annuity of rupees eighty year for twenty year. ठीक है, तो भैया यहां पर मतलब नहीं बता रहा तो हम मानेंगे एंड ऑफ एवरी पीरियड में हमारा पेमेंट जा रहा है, end of every payment year में पेमेंट जा रहा है। annuity का अमाउंट अस्सी रुपए हो गया है। यस, हमारा टाइम पीरियड बीस ईयर दे रखा है, हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइव परसेंट दे रखा है। यस, तो अब कंपाउंडिंग नहीं बताया है, हम कंपाउंडिंग ईयरली मान के चल लेंगे। आई की value five by hundred into one, एकदम सेम कैलकुलेशन है ना, R by hundred into C, N हमारा ट्वेंटी इंटू वन, यस ट्वेंटी हो जाएगा। प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला क्या हो जाएगा भाई हमारा, annuity eighty into one plus I की वैल्यू पॉइंट जीरो फाइव बेटा, सॉरी, ठीक है, पॉइंट जीरो फाइव की पावर बीस minus one divide by point zero five. तो अगेन अस्सी इंटू वन पॉइंट जीरो फाइव की पावर बीस माइनस एक बाय में पॉइंट जीरो फाइव। सॉल्व करो कितना हुआ जल्दी से, one point zero five into equal to किया मैंने, कब तक, बीस से एक बड़ा नंबर पावर में ना आ जाए, ठीक है, बीस से एक बड़ा नंबर पावर में आ गया, माइनस किया वन, डिवाइड किया पॉइंट जीरो फाइव से और मल्टीप्लाई करा दिया इसको अस्सी से। सो आंसर कितना है मेरा बेटे, मेरा आंसर आया rupees two six four five point two seven six. ठीक है, समझ में आया? तो अस्सी रुपये से कैसे हमने बनाया, ऑप्शन में कुछ गलती है क्या, ऑप्शन में कुछ गलती है लग रहा है मुझे। ओहो, गलती नहीं है सर ऑप्शन में, आपने फॉर्मूला में गलती कर दी है लग रहा है सर, आपने फॉर्मूला में गलती करी है। अरे सर ये तो फ्यूचर वैल्यू निकाल दी है सर, अरे हमें आ गए सर, हमें आ गए सर, यहां पे आपने एक गलती कर दी है सर, क्या चीज की, कह रहे आपने सर फ्यूचर वैल्यू निकाल दिया सर। हाँ हम भी एग्जाम में ये गलती करके आते हैं, यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू के लिए फ्यूचर वैल्यू के साथ में ये वैल्यू डिवाइड हो जाती है सर, यहाँ पे ये वैल्यू डिवाइड हो जाएगी सर, है ना। अच्छा इसके लिए अब मैं आपको तरीका सिखाता हूँ, है, है ना। तो यहाँ पे 1.05 की पावर 20 है, कैसे डिवाइड होगा, 1.05 इंटू इक्वल टू किया, ध्यान से देखना, कब तक? जब तक 21 ना आ जाओ ऊपर में। आ गया, आ गया। अब इसको ना मेमोरी प्लस में सेव कर देंगे, पहले मेमोरी क्लीन थी, ठीक है। माइनस किया वन, डिवाइड करा दिया पॉइंट जीरो फाइव से। अब डिवाइड कराना है वन पॉइंट जीरो फाइव की पावर ट्वेंटी से दोबारा। यस, ये वापस था ना, देखो यहाँ पर वन प्लस आई की पावर एन, ये वाला पार्ट इससे भी तो डिवाइड होगा, इससे डिवाइड करा दिया हमने। यस, वापस से जो मेमोरी में पड़ा है, ये सिखाया हुआ ट्रिक, कैलकुलेटर ट्रिक को रेफर कर लेना, ठीक है। यस, ये डिवाइड करा दिया, वैल्यू आ गई है बारह पॉइंट चार दो छः। अब इसको अस्सी से मल्टीप्लाई कराएंगे। हाँ जी, आया है answer ninety nine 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 six point nine seven, which is approximately equal to this rupees, ठीक है। यस, ध्यान रखना है बेटा, गलती पकड़ी जाएगी जब ऑप्शंस को चेक करोगे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन और, present value of annuity immediate का, ताकि आपको इसका भी डिफरेंस समझ में आए। इसमें क्या होगा, जिस दिन आपने प्रेजेंट वैल्यू में पैसा लिया, जिस दिन आपने लोन उठाया, उस दिन बस कहानी शुरू हो गई, उस दिन आपकी कहानी शुरू हो गई है। यस, उस दिन आपकी कहानी शुरू हो गई है और आखिरी पेमेंट एनएथ पीरियड के स्टार्टिंग में ही चली जाएगी। पहली पेमेंट पहले पीरियड के स्टार्टिंग में, दूसरे दूसरे के पीरियड के स्टार्टिंग में, ऐसे चलता है। इस केस में हमने फॉर्मूला लिख के नहीं दिखा रहा, मैं आपको क्वेश्चन से समझाऊंगा क्या होता है। ऊपर में जो हमारा फॉर्मूला था ना, यहाँ पे देखो, चलो बना ही देते हैं। जो हमारा फॉर्मूला था ना, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये वन प्लस आई की पावर में एन था, कह रहे इसमें माइनस वन कर दो, माइनस वन कर दो। नीचे में वन प्लस आई की पावर एन था, उसमें माइनस वन कर दो और आई से मल्टीप्लाई करा दो यहाँ पे नीचे में। ये तो है, मतलब यहाँ पे एन में हमने माइनस वन माइनस वन कर दिया और साथ में annuity ए ऐड कर दी। लॉजिक डिटेल क्लास में, ठीक है। Yes, minus one minus one यहाँ पे कर दिया है हमने, ठीक है, क्योंकि हमने कैलकुलेट करा दिया फॉर यहां से, फिर यहां से लेकर यहां तक का, जिसकी वजह से ये आया। और स्टार्टिंग वाली annuity जो है ना, उसको हमने अलग, हाँ देखते हैं इस पे क्वेश्चन। चलिए एक, तो ये क्वेश्चन है आपके लिए। देखो क्या कह रहा है, you are you are you are going to get rupees ten thousand every year starting from today for next five years from your father. Wow, मजा ही आ जाएगा, है ना, कितना मजा आए रे। आज से ही, स्टार्टिंग फ्रॉम टुडे, वर्ड को ध्यान रखना है। यस, हमें कितना मिल रहा है भैया, हमें कितना मिल रहा है, दस हजार रुपए। कितना मिल रहा है, दस हजार रुपए। एक, दो दस हजार रुपए, यस, तीन, चार, पांच, पांच बार, ठीक है, starting from today. So being a smart father, he invested at the interest rate of fifteen percent in a mutual fund. तो पापा ने क्या किया, बहुत तेज इंसान है, पंद्रह परसेंट म्यूचुअल फंड में जहां उनको मिल रहा था वहां लगा दिया। कितने इंस्टॉलमेंट के लिए लगाएंगे वो, फॉर फाइव ईयर्स, ठीक है। दस हजार रुपये, दस हजार रुपये ऐसे मिल रहे हैं आज से नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट फाइव ईयर पे दस दस हजार रुपये मिल रहे हैं, ठीक है। पापा ने आज ये पैसा उठा के म्यूचुअल फंड में लगा दिया, आज पापा ने पैसा उठा के म्यूचुअल फंड में लगा दिया, आज यहां डाल दिया पैसा, ठीक है, यस, ताकि जिस दिन दस हजार रुपये निकालने हो यहां निकाल दी, यहां निकाल दी, यहां निकाल दी, यहां निकाल दिया, निकाल दिया, बात खत्म। तो ये पूछ रहा है अब what should be the exact amount to be invested so that it exactly gives the money to be gifted. कह रहे भैया ये पचास हजार रुपये देने के लिए कितना पैसा लगाना पड़ेगा। अब इंस्टॉलमेंट पहले दिन से जा रही है, अब कॉमन सेंस से बोल रहा है कि दस हजार रुपये तो यहाँ देने ही पड़ेंगे, क्या इसको लगा के क्या कर लोगे, तो दस हजार रुपये तो हमें अलग से देने ही पड़ेंगे, यस। तो मेन जो है एक दो तीन चार, इन चार के लिए करना पड़ेगा, तो मतलब टोटल पांच है, उनमें से एक माइनस कर दिया, टोटल पांच थे उनमें से एक माइनस कर दिया, समझ में आया। और एक ए अलग से क्यों ऐड किया ये भी समझ में आया कि भाई पहले वाला जो है, पहले वाले को तो अभी पे करना है, तो उसके लिए तो अलग से ऐड कर दिया, और ऊपर में एन कितना हो जाएगा, इसको हटा दिया, तो पांच में से चार रह गया, ठीक है, क्लियर है भाई, समझ में आ गया, यस। आई कितना हो गया, अगेन एनुअली इंस्टॉलमेंट है, मान लेते हैं एनुअली ही चल रहा है इंटरेस्ट का कंपाउंडिंग, तो यहाँ पर पंद्रह by hundred into one that is point one. So present value कितना बन जाएगा भाई, प्रेजेंट वैल्यू कितना बन जाएगा यहाँ पर, अब annuity इमीडिएट वाला फॉर्मूला, ठीक है, this is not N, sorry this is not N, this is N minus one, N minus one चार हो गया ना, एन तो पांच है, एन माइनस वन चार हो जाएगा, एक इंस्टॉलमेंट कटी क्यों, ये वाली तो भैया पहले ही पेमेंट अलग से चली गई है, यस। सो दस हजार annuity इंटू में one plus I point one five, point one five की पावर, की पावर एन माइनस वन, चार माइनस वन बाय में अगेन ये वैल्यू भैया पिछले वाले में रह गई थी, यस, यही मिस्टेक हमारे एग्जाम में भी होती है सर, है ना, ये हो गया, ठीक है। अब सॉल्व कैसे करेंगे, कह रहे सबसे पहले अगेन ये वाला पार्ट, पहले मेमोरी क्लीन कर दें, मेमोरी क्लीन के लिए एमआरसी दो बार दबाया, ऑल क्लियर करके स्टार्ट करते हैं, ठीक है, स्टेप्स भी क्लियर हो गए। One plus point one five that is one point one five, yes, उसकी पावर चार into equal to equal to equal to, ठीक है, स्टेप्स पाँच पे आ गया, पावर चार, इसको एम प्लस में सेव कर दिया, मेमोरी में सेव हो गया, माइनस किया वन, डिवाइड करा दिया अगेन जो मेमोरी में पड़ा है उससे, और डिवाइड करा दिया पॉइंट वन फाइव से, है ना, ये वैल्यू निकाली, मेमोरी में सेव कर दिया, माइनस वन कर दिया, मेमोरी वाले से डिवाइड करा दिया, इससे डिवाइड करा दिया, मल्टीप्लाई करा दिया इसको अब हमने दस हज़ार से, ठीक है, और इसमें ऐड कर दिया हमने दस हज़ार। तो पापा जी को हमारे आज म्यूचुअल फंड में प्रेजेंट में डालने पड़ गए अड़तीस हज़ार पाँच सौ उनचास पॉइंट अठहत्तर, मतलब मोटा मोटा बोलूँ तो हमारा अड़तीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। वाह पापा हमारे स्मार्ट है, है ना, चालीस हज़ार से कम डाल के पचास हज़ार रुपये निकाल लिए पापा ने, पापा तेज है, समझ रहे हो, ठीक है, क्लियर है बेटा, समझ में आया स्मार्ट फादर के बच्चों, जल्दी से फटाक से, यस समझ में आया तो वीडियो का लाइक कर देना भाई, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा, यस, और कमेंट में बताना और क्या सीखना चाहते हो, ठीक है। annuity मैंने आपको समझा दिया है, इसके ऊपर मैं टिपिकली बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन बन जाएगा, उसके लिए यार अपन डिटेल वीडियो लाएंगे जल्दी से पूरे पूरे चैप्टर की, उसमें सारे टाइप के क्वेश्चन भी डालेंगे। कंसेप्ट रिवाइज कराना था वो करा दिया है बेटा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep practicing, take care, bye bye, अलविदा, चपाती। चलते हैं हम लोग, मिलेंगे अब आगे आगे आगे।